महिलाओं पर बढ़ते अपराधों पर रोक लगाने के लिए वाड़ी में सोमवार को पुलिस द्वारा बैठक में मार्गदर्शन लिया गया।
महिला पुलिसकर्मी मीनाश्री घुटके और दिनेश तांदुलकर ने मार्गदर्शन किया। आए दिन महिलाओं पर अत्याचार, हिंसा जैसी घटना होती है, इसे रोकने की आवश्यकता है। महिलाओं पर बढ़ते अपराध को कैसे रोका जाए और महिलाओं को कैसे जागरूक किया जाए, इस पर चर्चा की गई। महिला पुलिस कांस्टेबल मीनाश्री घुटके ने वाड़ी की महिलाओं और लड़कियों को क्या अच्छा है और क्या बुरा, इस पर मार्गदर्शन दिया। महिलाओं को जाल में फंसाने वाले युवकों की पहले पहचान करना चाहिए, उनके बॉडी लैंग्वेज को जानना चाहिए। ऐसा नहीं करने पर महिलाओं का फायदा उठाते हैं और बलात्कार जैसी घटना की नौबत आ जाती है। इसके लिए nagpur सिटी पुलिस कमिश्नरेट ने महिला पुलिस की एक अलग फोर्स का गठन किया है और इस फोर्स को दीदी नाम दिया गया है। दीदी महिला पुलिस के रूप में शहर के विभिन्न हिस्सों में महिलाओं और लड़कियों की बैठक कर उनका मार्गदर्शन कर जन जागृति रही है। विभिन्न कारणों से अपने करीबी पुरुषों द्वारा छुआ जाने पर अच्छे या बुरे व्यक्ति को कैसे पहचाना जाए, इसकी भी जानकारी दी जा रही है। इस पहल के तहत वाड़ी क्षेत्र स्थित टाटा स्ट्राइव कार्यालय में सोमवार दोपहर 12 बजे जागरूकता बैठक का आयोजन किया गया। टाटा स्ट्राइव एक कौशल विकास संगठन है जो लगभग 60 बच्चों और युवाओं को मुफ्त प्रौद्योगिकी प्रशिक्षण प्रदान करता है। उपस्थित बालिकाओं को उपहार बांटे गए। बैठक में बड़ी संख्या में क्षेत्र की महिलाएं एवं बालिकाएं शामिल हुईं। इस अवसर पर वाड़ी के पुलिस हवलदार दिनेश तांडुलकर, महिला सेल की कंचन माने सहित अन्य अधिकारी एवं कर्मचारी उपस्थित थे। कार्यक्रम का आयोजन Tata Strive skill development centre के मैनेजर योगेश खिराले, परिमल गंगा रेड्डीवार, चेताली भोयर, राजू सोनाने और पूरी टीम ने किया।
म्हणू शकणार अट्रॅक्शन किंवा आपण म्हणू शकणार आपलं लाईफ कसं म्हणजे की लाईफ पार्टनर वगैरे कसा शोधावा, किंवा असं आपण निर्णय करतो की आता आम्ही तर शिकलेलो आहोत, अबोव 18 आहोत, पण आता आम्ही आपला म्हणजे की जोडीदार जो आहे तो स्वतःच्या मताने निवडू शकतो, स्वतः निर्णय घेणे सुरू करतो. पण ह्या सर्व निर्णयामध्ये आपण आई वडिलांना, जे पॅरेंट्स आहेत, गार्डियन्स आहेत, यांचा विचार प्रामुख्याने सोडून देतो. ही सत्यता आहे, कारण मला 17 वर्ष झालेली आहेत पोलीस डिपार्टमेंटमध्ये आणि या सर्व म्हणजे की ज्या घटना आहेत ह्या आम्ही बघितच आहोत. तर म्हणण्याचं तात्पर्य एवढं आहे, डिसिजन टू बी अ म्हणजे गुड डिसिजन घ्या. आपण प्रॉपर डिसिजन घेतला, आपल्या आईवडिलांना सांगितलं, आपले जे कोणी मे बी कदाचित आई नसते, कधी वडील नसतात, तर इतर जे गार्डियन्स असतात किंवा जे आपले शेजार पाजारी असतात त्यांना सांगा, आपले जे टीचर स्टाफ असतात त्यांना सांगा. आणि जो हा निर्णय कधी घरून पडून जाणे किंवा न सांगता म्हणजे की कोर्ट मॅरेज करणे वगैरे, तर असं नाही की हे सर्व वाईट आहे.
चांगलंच आहे, कारण हे सर्व आपल्याला कायद्यानेच ठरवून दिलेलं आहे. तर याचा वापर करताना आपण जर आपल्या घरच्यांशी निगडीत होऊन आपल्या घरच्यांना या आपल्या निर्णयामध्ये समाविष्ट करून जर पुढील म्हणजे पाऊल टाकण्याचा निर्णय घेतला तर काही वावगे होणार का? आपण आपल्या मताने निर्णय घेऊन आपण पुढचं पाऊल टाकण्याचा प्रयत्न करतो.
वाड़ी से INBCN news के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।